Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जनवरी 2019 से लेकर के दिसंबर 2019 तक के top 25 most important selected current affair discuss करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF Telegram से भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही Online Study Point की मास्टर PDF, जिसमें 28 राज्यों के स्टैटिक जीके और करंट अफेयर को कवर कराया गया है, साथ ही 9 यूटी को भी कवर कराया गया है। और इस PDF की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप जाकर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। बीसवीं पशुधन जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक पशुधन आबादी वाला राज्य कौन सा है, यानी कि किस राज्य में पशुओं की संख्या सबसे ज़्यादा है? तो यह है उत्तर प्रदेश। बात की जाए यदि उत्तर प्रदेश की तो राजधानी क्या है? लखनऊ। और लखनऊ राजनाथ सिंह जी का निर्वाचन क्षेत्र है, जो कि हमारे रक्षा मंत्री हैं। मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। गवर्नर का नाम है आनंदीबेन पटेल। और सबसे ज़्यादा लोकसभा सीटें यह उत्तर प्रदेश से ही आती है, कुल 80। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो ध्यान दीजिए, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स जो कि यूनाइटेड नेशंस के द्वारा जारी किया गया था, इसमें फिनलैंड टॉप पर रहा था। अच्छा, फिनलैंड तो टॉप पर रहा था, भारत की क्या रैंकिंग रही? तो भारत रहा 140वें स्थान पर। एक और कंफ्यूजन हो सकता है, according to global happiness index top पर तो है फिनलैंड, लेकिन एक और रैंकिंग जारी की गई थी इप्सोस के द्वारा, और अकॉर्डिंग टू इप्सोस कनाडा और ऑस्ट्रेलिया ये दोनों ही देश विश्व के सबसे खुशहाल देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारत की तरफ से एकमात्र गोल्ड मेडल किसने जीता था? तो यह जीता था बजरंग पुनिया ने, जो कि बिलोंग करते हैं हरियाणा से। और अभी हाल ही में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, किस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया था? एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप, तो इसका आयोजन किया गया था चाइना के बीजिंग में। बीजिंग जो कि चाइना की कैपिटल भी है और यहीं पर हेडक्वार्टर है एससीओ का, यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन और एआईआईबी का। इन दोनों का ही हेडक्वार्टर स्थित है चाइना के बीजिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने विश्व के टॉप 15 सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी की एक लिस्ट जारी की थी, जिसमें जो भारत का कानपुर है यह टॉप पर रहा था। रिपोर्ट जारी किसने की थी? डब्ल्यू एच ओ ने, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। हेडक्वार्टर स्थित है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? इनका नाम है टेड्रोस अदानोम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 5G नेटवर्क लॉन्च करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो पहला देश रहा दक्षिण कोरिया। और अभी हाल ही में चाइना ने भी 5G नेटवर्क लॉन्च कर दिया है, लेकिन पहला देश पूछा जा रहा है तो यह है दक्षिण कोरिया। बात की जाए साउथ कोरिया की तो कैपिटल क्या है? सियोल। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? मून जे इन। और अभी हाल ही में भारत के जो प्रधानमंत्री हैं, इन्हें हाल ही में दक्षिण कोरिया के द्वारा फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई किताब गेम चेंजर यह किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो यह है पाकिस्तानी खिलाड़ी शाहिद अफरीदी की आत्मकथा। अच्छा, शेन वॉर्न, यह भी एक क्रिकेटर है। इनके द्वारा एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है नो स्पिन। सचिन तेंदुलकर की ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? प्लेइंग इट माई वे. तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रहवीं लोकसभा में कुल कितनी महिलाएं सांसद के रूप में चुनकर आई हैं? तो पहली बार ऐसा हुआ कि सबसे ज़्यादा महिलाएं, कुल अठहत्तर महिलाएं इस बार की लोकसभा में चुनकर आई हैं। और इसमें जो सबसे कम उम्र की महिला सांसद हैं, इनकी उम्र है मात्र 25 वर्ष और यह ओडिशा से चुनकर आई हैं। इनका नाम क्या है? चंद्रानी मुर्मू। और सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव संपन्न हुए हैं, तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है। इनका नाम है ओपी बिरला, जो कि कोटा राजस्थान से सांसद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए फीफा रैंकिंग में इंडिया की क्या रैंक है? तो फीफा रैंकिंग में इंडिया की पोजीशन गिरते ही जा रही है और अब इंडिया आ गया है 108वें स्थान पर। तो टॉप किसने किया है? टॉप प्लेस पर बना हुआ है बेल्जियम। बात की जाए दी फीफा की, यानी कि federation international the football association, इसकी स्थापना हुई थी 1904 में, हेडक्वार्टर स्थित है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और इसके हेड का नाम क्या है? गियानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो एडिशन आप जरूर याद रखिएगा और इसका आयोजन किया गया था थाईलैंड के बैंकॉक में। बैंकॉक जो कि थाईलैंड की कैपिटल है और करेंसी क्या है? बहत। यहीं पर इसका आयोजन किया गया था। बात की जाए यदि आसियान की, यानी कि association of South East Asian nation, इसकी स्थापना हुई थी 1967 में, हेडक्वार्टर स्थित है इंडोनेशिया के जकार्ता में। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? तो जी ट्वेंटी यह 19 कंट्रीज और यूरोपीय यूनियन का एक संघ है और 2019 का जो जी ट्वेंटी सम्मेलन था इसका आयोजन किया गया था जापान के ओसाका में और जो 2020 में होगा इसका आयोजन किया जाएगा सऊदी अरब में 2020 में। अच्छा इंडिया कब होस्ट करेगा? तो इंडिया होस्ट करेगा 2022 में। और जब इंडिया होस्ट करेगा, तब इसका सत्रहवा एडिशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ़ फेम में किस भारतीय खिलाड़ी को शामिल किया गया है? तो अभी हाल ही में सचिन तेंदुलकर को आईसीसी हॉल ऑफ़ फेम में शामिल किया गया है और यह इस हॉल ऑफ़ फेम में शामिल होने वाले छठवें भारतीय बन गए हैं। बात की जाए यदि सचिन तेंदुलकर की तो अभी हाल ही में इन्हें स्वच्छता एम्बेसडर अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रैमन मैग्सेसे अवार्ड से किस भारतीय पत्रकार को सम्मानित किया गया है? और इनका नाम है रवीश कुमार, जो कि एनडीटीवी के संपादक हैं। अच्छा यह भारत के किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो यह बिलोंग करते हैं बिहार से। और अभी हाल ही में एक और अवार्ड मिला है, पहला गौरी लंकेश अवार्ड। और यह पत्रकारिता से ही रिलेटेड है तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट 2019-20 यह किसके द्वारा पेश किया गया? ध्यान दीजिए, पेश किया गया पूछा जा रहा है। तो यह पेश किया गया निर्मला सीतारमण जी के द्वारा, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारी वित्त मंत्री हैं। और यह तैयार किसके द्वारा किया गया था? जो हमारे मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं, कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, इन्होंने ही इसे तैयार किया था। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्रेजेंट टाइम में हमारे वित्त सचिव यानी कि फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है? तो इनका नाम है राजीव कुमार। अभी हाल ही में बनाए गए हैं, इसलिए याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीफ ऑफ़ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो यह बनाए गए हैं विपिन सिंह रावत। और चीफ ऑफ़ स्टाफ कमेटी के हेड होते कौन है? तो जो तीनों सेनाओं में सबसे वरिष्ठ होते हैं, यही स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गोलकीपर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह अवार्ड जीत लिया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और इन्हें इस अवार्ड से क्यों सम्मानित किया गया? तो जो स्वच्छ भारत अभियान है, इसकी पहल के लिए इन्हें अवार्ड दिया गया है। अवार्ड दिया किसने है? Bill and Melinda Gates Foundation ने। बात की जाए इस फाउंडेशन की तो इसकी स्थापना की थी 2001 में बिल गेट्स और मिलिंडा गेट्स ने। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? सिएटल, यूएसए में। साथ ही जो स्वच्छ भारत अभियान है, जिसकी शुरुआत की गई थी 2 अक्टूबर 2014 से, इस अभियान का नाम बदलकर अब कर दिया गया है सुंदर भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान टू को किस तारीख को लॉन्च किया गया था? तो इसमें कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि पहले इसकी लॉन्चिंग डेट थी 15 जुलाई, लेकिन इसे लॉन्च किया गया 22 जुलाई 2019 को। और चंद्रयान टू से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह है कि लैंडर का क्या नाम है? विक्रम, जो कि काफ़ी चर्चे में भी रहा था, जबकि रोवर का नाम है प्रज्ञान।
और चंद्रयान टू के सफलतापूर्वक लॉन्चिंग के लिए जो इसरो के हेड हैं के शिवान, इन्हें तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा कलाम अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूइंग बिजनेस रैंकिंग में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो पहले स्थान पर है न्यूजीलैंड। और इसी रैंकिंग में इंडिया की क्या रैंकिंग है? इंडिया है सिक्सटी थर्ड पोजीशन पर। हम डिस्कस करें फर्स्ट पोजीशन की, तो न्यूजीलैंड से रिलेटेड एक फैक्ट आप याद रखिएगा, जो आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप है जिसका आयोजन किया जाएगा 2021 में, तो इसे न्यूजीलैंड ही होस्ट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख किस दिन केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूटी के रूप में भारत में शामिल हुए हैं? तो यह शामिल हुए हैं 31 अक्टूबर 2019 को। तो जो दो नए यूटी बने हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसके पहले उपराज्यपाल कौन बने हैं? तो जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल का नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, जबकि जो लद्दाख के उपराज्यपाल बने हैं इनका नाम है आर के माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष पूछा जा रहा है और इनका नाम है एन के सिंह। यह है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, जबकि जो अशोक कुमार है यह है सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष। एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग और जो why we Reddy हैं यह चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। और वित्त आयोग यह भी चर्चे में रहा है क्योंकि इसका कार्यकाल अब बढ़ाकर अक्टूबर 2020 कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विदेश मंत्रालय में नीति सलाहकार यानी कि पॉलिसी एडवाइजर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह बनाए गए हैं अशोक मलिक। अशोक मलिक तो है पॉलिसी एडवाइजर, हमारे विदेश मंत्री हैं कौन? इनका नाम है एस जयशंकर, जो कि गुजरात से राज्यसभा सांसद हैं। और विजय केशव गोखले तो ये हमारे विदेश सचिव हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहले इंडिया वुमेन ट्रेड सेंटर यानी कि आईडब्ल्यूटीसी इसका उद्घाटन कहाँ किया गया? इसका उद्घाटन किया गया केरल में, और केरल में भी कहाँ? केरल के कोझिकोड में। और यह पहला है इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन। और यहाँ के गवर्नर अभी हाल ही में बनाए गए हैं आरिफ मोहम्मद खान। और मैंने आप लोगों को हमेशा ही कहा है, जिस किसी क्वेश्चन में जो पहला वर्ड जुड़ता है यह question most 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 important होता है, और इसलिए मैंने आप लोगों के लिए इसके लिए वीडियो भी बनाया है। भारत में इस साल जो भी टॉप पर रहा है यानी कि पहले स्थान पर रहा है और जो कुछ भी पहली बार हुआ है, इसके लिए ऑलरेडी वीडियो रेडी है। आप Online Study Point के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि दो दिन पहले ही अपलोड हुआ है। हाल ही में एथेनॉल से चलने वाली पहली बाइक किसने लॉन्च की है? तो यह लॉन्च की गई है टीवीएस के द्वारा। अच्छा, इस पहली बाइक का नाम क्या है? तो इसका नाम है अपाचे R T R two hundred और यह एथेनॉल से चलने वाली पहली बाइक है। बात की जाए यदि टीवीएस की तो इसकी स्थापना हुई थी 1978 में, हेडक्वार्टर स्थित है चेन्नई में। और इसके जो अध्यक्ष और एमडी हैं, इनका नाम क्या है? वेणु श्रीनिवासन। टीवीएस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले लोकपाल इसके रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के पहले लोकपाल बने हैं पिनाकी चंद्र घोष। और मैंने आप लोगों को हमेशा ही बताया है, केंद्र में होते हैं लोकपाल और राज्यों में कौन होते हैं? लोकायुक्त। डीके जैन, तो डीके जैन यह बने हैं बीसीसीआई के पहले लोकपाल। सी लाल सावता यह बने हैं मिजोरम के पहले लोकायुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और यह बन गए हैं सौरव गांगुली और इन्हें बंगाल टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। बात की जाए यदि बीसीसीआई की, यानी कि board of control for cricket in India, इसकी स्थापना हुई थी 1928 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में। और हेड तो बने हैं सौरव गांगुली, यह किस क्रम के हेड बने हैं? यह बने हैं उनतालीसवें क्रम के हेड। और इन्हीं के द्वारा लिखी गई एक फेमस किताब है जो कि एग्जाम का पार्ट बनती है, a century is not enough, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 28वां व्यास सम्मान इससे किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 28वें व्यास सम्मान इससे तो सम्मानित किए गए हैं लीलाधर जगूड़ी, इनकी रचना जितने लोग उतने प्रेम के लिए। और उनतीसवां व्यास सम्मान यह भी इसी वर्ष दिया गया है नासिरा शर्मा को। और नासिरा शर्मा को इनकी रचना कागज की नाव के लिए यह अवार्ड दिया गया है। अखितम इन्हें पचपनवा ज्ञानपीठ अवार्ड, जबकि जो के शिवा रेड्डी हैं इन्हें अट्ठाईसवां सरस्वती सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। ये रिसेंट के नाम है, करंट से रिलेटेड है, ज़रूर याद रखिएगा। और यदि हम बात करें व्यास सम्मान की, तो ज्ञानपीठ अवार्ड के बाद दिया जाने वाला यह दूसरा सबसे बड़ा साहित्यिक अवार्ड है। इसकी स्थापना हुई थी 1991 में और किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे top 25 selected current affair के क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.